नमस्कार मैं नीरज गोशिक और हिंदी विशे के उनलाइन सिख्सा में आप सब का स्वागत है आज हम पढ़ेंगे कक्सा 9 की हिंदी की पाठ्यपूस्तक सीटीज का काव्यखंड का पाठ तीन जिसके कवी है रस्खान और इनके जो पद है उनका नाम है सवीई रस्खान के सवीई आज हम पढ़ेंगे तो ठीक है शुरुआत करते हैं पहले हम इनके जीवन परिच्चे के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं रस्खान का जन्म सन 1548 में गुआ माना जाता है इनका मूल नाम सयद इबराहिम था और में दिल्ली के आसपास के रहने वाले थी किरिशन बक्ती ने उन्हें ऐसा मुग्द कर दिया था कि गोष्वामी विठलदास से उन्होंने दिखसाली और ब्रिज भूमी में जा बसी रस्खान जी का देहांत सन 1628 के आसपास हुआ इनकी रचनाई सुजान रस्खान और प्रेम वाटी का उपलब्द क्रीतिया है रस्खान रचनावली के नाम से उनकी रचनाव का संग्रे मिलता है अगर बात करते उनकी भासा सैली की परमुख क्रीशन भक्त कविरस खान के अनुरक्ती नैकेवल क्रीशन के परती प्रेम में पर कट हुई है बलकि क्रीशन भूमी के प्रती भी उनका अनन्या अनुराग व्यक्त हुआ है उनके काव्य में क्रिशन की रूप मादूरी, ब्रेज महीमा, रादा क्रिशना की प्रेम लीलाओ का मनोहरवर्णन मिलता है उनके यहां ब्रेज भासा का त्यंत सरस और मनोरम प्रियोग मिलता है जिसमें जराबी सवदा डंबर नहीं है ककसानों की पाठ्या पुस्तक में भी उनके सवईय जो अंपड रही है इन में भी उनका स्रीकिर्शन के परती अनन्य प्रेम ही जो लगता है तो चलिए शुरुआत करते हैं इस काव्य की उनके सवईय जो प्रतम सवईया है देखे इसमें क्रिशन भक्त कवी रस खान जो एक मुसलिम दर्म से होते वी उनके क्रिशन भक्ती के बारे में बहुत अच्छे सवईय लिखे हैं तो ये जो सवईया है इनका प्रतम पंक्ति से इसका भावार्त समझते हैं इसमें ये कहते हैं मानुस हो तो वही रस खानी रस खानी का अर्थ रस खान कवी से है उनका नाम है मानुस हो तो वही रसखानी अगर मैं मानुस हो मानुस मतलब मनुस्य हो अर्थात अगर अगले जन्म में मुझे मनुस्य का जीवन प्राफ्त हो तो रसखान कभी कहते हैं बसो ब्रज गोकुल गाउं के गौरण गौरण होते हैं गौले तो वो कहते है कि मेरी इच्छा ये है मेरी कामना ये है कि अगर अगले जीवन में अगले भविशे में उने वाले जन्म में मैं मनुस्या का जीवन मुझे मिले तो मैं कहां बसना चाहता हूँ, मैं बसना चाहता हूँ, ब्रज के गोपल गाओं के उन गौालों के बीच, अर्थात मैं उनके बीच ही रहना चाहता हूँ जो पसू हो तो कहां बस मेरो देखे बहुत आसान अर्थ है इनका पंक्तियों का जो पसू हो तो कहां बस मेरो अर्था जो अगर मैं पसू बनूँ अगले जन्म में अगर मुझे पसू का जीवन मिले तो कहा बस मेरो चरोनित नंद की धेनू मंजारन नंद बाबा की धेनू होती है गाएं मंजारन का मतलब उनके बीच में यानि प्रति दिन जो नंद बाबा की गाएं जाती है चरणे के लिए मैं उनके बीच में गाएं का ही रूप पाकर चरणा चाहूंगा अर्थात इन पंक्तियों से स्री किरिशन के प्रत्यून का नन्या प्रेम जलगता है वो किसी भी जीवन में किसी भी रूप में स्री किरिशन के समीप रहना चाहते हैं उनसे जुड़ी चीजों के पास रहना चाहते हैं आगे वो कहते है पाहन हो तो वही गिरी को जो कियो हरी चत्र पुरंदर धारन देखे पाहन क्या है पाहन होता है पत्थर वो कहते है अगर अगले जन में मैं पत्थर बनना पड़े मुझी वही गिरी को जो कियो हरी चत्र पुरंदर धारन पुरणदर होता है उंगली पर अर्वत का पथर बनना चाहता हूँ जिसे हरी ने इश्वर पुरणदर धार अर्वत अपने उंगली पर अपने हाथ पर उठा लिया था छाटे के रूप में जो खग हो तो बसेरो करो मिली कालिंदी कूल कदंब की डारन आगे कभी कहते हैं रस्खान कभी जो खग हो खग यानि पकसी अगर मैं पकसी बनू अगले जर्में तो मैं कहां चाहता हूं कि मेरा बसेरा कहां हो मेरा वास कहां हो कालिंदी कूल कदंब की डारन यानि कालिंदी बोलते है यमुना नदी का प्रियाएवाची है कालिंदी कूल और उसके तट यानि किनारे पर यानि यमुना नदी के किनारे पर जो कदंब की डारन यानि जो कदंब का पेड़ है उनकी डालो पर कहने कार्थी यह है कि अमना न दिके किनारे जो कदमब का पेड़ है उनकी साकाओ पर मैं अपना वास चाहता हूँ अगर मैं पक्सी बनू तो क्योंकि वो जो कदमब का पेड़ है उसी के नीचे बैठ कर जो ऐसी रिकिरसन बासुरी बजाया करते थी तो देखे इस पध्यांस में सवये में कभी ने क्या इच्छा पर कट किया वो कहते कि यदि मैं मनुष्य बनू पर्थम पंक्ति में वो कहते है अगर मैं मनुष्य बनू तो मैं ब्रेज के गोकुल गाओं के गवालों के बीच रहना चाहता हूँ अगले पंक्ति में वो कहते ह यदि मैं पत्थर बनू तो कहां बनना चाहता हूँ, कहां परवास चाहता हूँ और यदि मैं पत्थर बनू तो उस परवत का पत्थर बनना चाहूँगा जिसे स्रीकिर्शन ने चाते के रूप में अपने हाथ पर उठा लिया था और यदि मैं खग बनू अर्थात मैं अगर पक्सी बनू तो मेरा वास कहाँ ना चाहिए यमुना नदी के तटके किनारे के कदम्ब के पीड की साखाओ पर वास चाहते हैं रस्खान तो देखिए अब इसका दूसरा सविया है या लकूटी अरुकामरिया पर राज तिहूं फूर को तजिडार हूँ आठाउसी धी नवो निधी के सुख नंद की गाएं चराई बिशार हूँ रस्खान का बोविन आखिन सो ब्रेज के बन बाग तडाग निहार हूँ कोटिक एकल धोत के धाम करील के कुणजन उपर वार हूँ इसमें जो है पहले पंक्ते में कवीरस कान जी कहते हैं या लकूटी अरुकामरिया पर राज तिहूं फूर को तजिडार पूरकार्थ लोक, तीन लोक जैसे हम बोलते हैं दुनिया में जो हैं तजी का मतलब तज देना था छोड़ देना त्याग करना डारो इसमें जो है कवीरस्खान कहते हैं उन से जुड़ी चीजों के लिए अगर मुझे वो चीज़े मिल जाए तो मैं उनके लिए कुछ भी छोड़ने को तयार हूँ आगे वो कहते हैं आठों सिद्धी नवो निदी के सुख देखे आठों सिद्धी नवो निदी के सुख नंद की गाएं चुराई बिसारो अर्थात अगर मुझे आठों सिद्धी नवो निदी भी अगर मेरे पास हो इतना धन इतना खजाना भी अगर मेरे पास हो और मुझे नंद बाबा की गाएं चराने का उसर मिले तो उनके बदले मैं उन सब चीजों को अपनी आठो सिद्य और नवने दे को छोड़ सकता हूँ त्याग सकता हूँ, भूल सकता हूँ भी सारों का रत होता है भूलना अगले पंक्ते में रस्खान कभी कहते हैं रस्खान कभो इन आखिन सो, ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो यानि आगे वो कहते हैं रस्खान कभी कहते हैं कि है इस वर कभ मैं अपनी इन आखिन सो अर्फात मैं अपनी नाखों के माध्यम सी अपनी आखों के दोरह ब्रज की उस ब्रज के उन वन बाग बगीचे और तड़ाग तड़ाग होता है तालाव नहा रहां का मत देखना अर्थात मैं ब्रेज के बाग बगीचे और उन तालाबों को कब देख पाऊंगा जो सिरी के रिसन से जुड़े रही है अगली जो पंक्ती है अंतिम पंक्ती सवईये की कोटी के कल धोत के धाम करील के कुंजन उपर वार हो कोटी का अर्थ होता है करोडों कल धोत के धाम का अर्थ स्वर्ग जैसे या स्वर्ण जैसे महल अर्थात सोने के बने हुए महल अर्थात अगर करोडों सोने के बने हुए महल भी हो करील के कुंजन उपर वार हूँ उन्हें भी मैं उन ब्रेज की करील की जो जाडियां है उनके उपर वार सकता हूँ जो स्रीकरिसन के समीब थी अरता जहां पर स्रीकरिसन भर्मन किया करते थी वहां कि उन करील की जाडियों के उपर भी मैं करोडो स्वर्ण महलों को छोड़न के लिए या त्याग करने के लिए तयार हूं तो यहां से इन सवईयों के माध्यम सिज्वर रस्कान जी की क्रिशन बगती के बारे में पता चलता है अब देखें तीसरा पध्यान से इसका मोर पखासिर उपर राखी हो गुंज की माल गरे पहिरोंगी ओडी पितंबर ले देखें एक गोपी जो है वो अपनी सकी से कहती है क्योंकि वह स्रीकरिशन से बहुत प्रेम करती थी सारी गोपियां तो वो गोपी स्रीकरिशन के रूप के प्रेम से वसी बूत होकर कहती है कि मैं उन जैसा ही रूप बनाना चाहती हूं मैं उन जैसी ही बिल्कुल बन जाना चाहती हूँ, तो क्या क्या करने के लिए तयार हैं, वो इसके मादियाम से बताया गया, यार्थात मैं सिरकृषन की तरह मौर का पंख अपने सिर के ऊपर रखने के लिए तयार हूँ, गुंज के माल गरे पहिरूँगी, और वन के फूलों की माला वो अपने गले में पहनते थे वो भी मैं पहनने को तयार हूँ अर्थात मैं उनकी तरह सिर पर मोर पंक भी लगा लूँगी और गले में गुंजो की माला भी पहन लूँगी ओडी पितांबर लेलकूटी बन गोधन गवारनी संग फिरूँगी ओडी पितांबर अर्थात पिलावस्तर ओडी ओड कर जैसे वो स्री कृष्ण ओडते थी पिलेवस्तर ओड कर लेलकूटी लेलकूटी का मतल़ लकूटी क्या था लाठी अर्थात उनकी तरह ही पिलेवस्तर पहन कर और लाठी लेकर बन गोधन गवारनी संग फिरूँगी अर्थात मैं भी स्रीकिर्शन की तरह पीले वस्तर धान करके और आथ में लाठी लेकर गायों के साथ घूम लोगी भावतों वही मेरो रस खानी सो तेरे कहे सब स्वांग करोंगी रस खान कभी कहते हैं वो गोपी कहती है कि भावतों वही अर्थात जो भी उन्हें अच्छा लगता था तेरे कहे सब स्वांग करोंगी अर्थात मैं उनके कही, तेरे कहने पर वो सारे स्वांग, वो सारे स्रिंगार करने को तयार हूँ, जैसे रूप सज़ा से वो रहते थी या मुल्ली मुल्ली धर की, अधरान धरी, अधरान एधर होंगी देखे, इस फंक्तिकार्थ वो अच्छे से समझने की जरूरत है वो कहते है या मुल्ली मुल्ली धर की अर्थात या मुल्ली मुल्ली करत बांसूरी लेकिन यह जो बांसूरी है मुल्ली धर की मुल्ली धर स्रीकरिसन के लिए आया है अर्थात स्रीकरिसन की जो यह बांसूरी है अधरान धरी जो अधरान अधरान का अर्था होटों पर रखी जा चुकी है धरी जा चुकी है अधरान धरूंगी यानि जो ये स्रीकरशन की बासूरी है जो नोंने अपने होटों पर रखी हुई थी अधरान धर चुके हैं जो वो उसे अधरान धरूंगी इसको मैं अपने होटों पर नहीं छुआउंगी अर्थास पर्स नहीं करूंगी अपने होटों पर नहीं रखोंगे। कहने का रथ ही है कि मैं स्रीकर valeurशन जैसा जैसी बनने के लिए सब कुछ करूंगी जो जो वो रूफ सद्धा जैसी भी रखते थी वैसे ही करूँगी लेकिन स्रीकरिसन के बांसूरी जो उनके होठो का स्पर्स करके आ चुकी है इसे मैं अपने होठो पर अब स्पर्स नहीं करूँगी अर्थात यहां पर गोपी की इर्श्या भावना जगती है बांसूरी के लिए मुड्ली के लिए वो चिड़ती है बांसूरी से कि ये स्रीकरिसन के इतने समीप रही है और हमें इसका उसर प्राप्त नहीं हुआ अब चोथा सवईया है अंतिम सवईया इसका काननी दे अंगूरी रही वो जब ही मुड्ली धूनी मंद बज़े है मोहनी तानन सोरस खानी अटा चड़ी गोधन गहे तो गहे तेरी कहों सिगरे ब्रेज लोगनी काला ही कोव कितनो समुझे है माईरी वामुख की मुस्कानी समहरी नज़े है नज़े है देखे इसमें पर्थम पंक्ती से कहती है गोफी कहती है काननी दे अंगूरी रही वो जब ही मुड्ली धूनी मंद बज़े है अर्थात काननी दे अंगूरी रही वो मैं कानों में उंगली डाल कर रह लूँगी जब ही मुर्णी धूनी मंद बजे है जब मुर्णी की धून धी में धी में बजेगी अर्थात जब धी में धी में स्रीकरिशन की मुर्णी की धून बजेगी तब मैं अपने कानों में उली डाल लूँगी अर्थात मैं उनकी बासुरे के धुन नहीं सुनूंगी मोहनी तानन सो रस्खानी अटा चड़ी गोधन गही तो गही आगे वो गोपी कहती है मोहनी तानन जो फालगुन मास में फालगुन मास में गाया जाने वाला एक लोक गीत है जिसे मोहनी तानन कहा जाता है तो वो गोपी कहते हैं मोहनी तानन सो रस्खानी रस्खान कभी कहते हैं वो गोपी कहते हैं मोहनी तानन सो या अर्था तो वो अपनी अटारी पर चड़ कर अगर मोहनी तान को गाएं तो गाएं मैं उनको नहीं सुनूंगी तेरी का अर्थ होता है तेज आवाज में पुकार कर कहना वो कहती है गोफिर तेरी कहों सिगरे ब्रेज लोग नी सिगरे अर्थात सब को ब्रेज लोग नी यानि ब्रेज के लोगों को अर्थात मैं सब ब्रेज के लोगों को ये बात तेजवाद में पुकार कर कहती हूँ कालही कोव कितनो समुझे है कालही का मलब कल भविश्या में चाहे कोई मुझे फिर कितना भी समुझे है अर्थात समझाए माईरी वा मुख की मुस्कानी समहरी नजह है नजह अर्थात मैं सब चीजों पर नियंतरन रख सकती हूँ प्रन्तु हे मया वो मुख की जो मुस्कान है अगर मुझे वो दिखी स्रीकरिसन के मुख की मुस्कान अगर मुझे नजह आई तो फिर मैं अपने आपको नहीं संभाल पाऊंगी अर्थात उनके मुख की मुस्कान देखने के बाद मेरी इंदरियों पर मेरा नियंतरन नहीं रहता तो ये जो है इन सवईयों की प्याख्याती इनका भावार था उमेद करते हैं कि आप सब कोई पाथ अच्छे से समझ में आया होगा धन्यवाद